डिजिटल पेमेंट के क्या हैं फ़ायदे और क्या है नुकसान? कैशलेस इकोनॉमी बनाने में लोगों की भागीदारी बढ़ाने के लिए सरकार ने डिजिटल ट्रांजैक्शन पर कई फ़ायदे की घोषणा की है। डिमोनेटाइजेशन के बाद देश कैशलेस सिस्टम की तरफ़ बढ़ रहा है। शुरुआती परेशानी ने इस राह में हालाँकि कई चिंताएँ पैदा कर दी है। लोग यह सोचने लगे हैं कि क्या ऑनलाइन ट्रांजैक्शन उन्हें सुविधा देगा या उनकी परेशानी और बढ़ा देगा। क्या इससे कुछ फ़ायदे होंगे या एक्स्ट्रा चार्ज चुकाना पड़ेगा। कैशलेस इकोनॉमी बनाने में लोगों की भागीदारी बढ़ाने के लिए सरकार ने डिजिटल ट्रांजैक्शन पर कई फ़ायदे की घोषणा की है। इस पर सवाल यह उठता है कि क्या ये इन सुविधाओं के साथ काफ़ी है और क्या करेंसी नोट सिस्टम में आने के बाद इसमें आइडेंटिटी चोरी होने की घटनाएँ बढ़ तो नहीं जाएँगी। कैशलेस होने के फ़ायदे। सुविधा वित्तीय लेन देन में आसानी डिजिटल पेमेंट सिस्टम के लिए सबसे अच्छी बात है। आपको कैश ढोने, प्लास्टिक कार्ड, बैंक या एटीएम की लाइन में लगने की ज़रूरत नहीं है। खास तौर पर जब आप सफ़र में हो तो खर्च करने का यह सेफ़ और इजी विकल्प है। ट्रांसेंड कंसल्टिंग के डायरेक्टर कार्तिक झावेरी ने कहा, अगर आप कम आमदनी वाले लोगों को छोड़ दे तो बाकी सबके लिए इसके काफ़ी फ़ायदे हैं। कम आमदनी वाले लोगों को इससे हालाँकि दिक्कत हो सकती है, बाकी पूरे देश के लिए यह सिंपल और कंस्ट्रक्टिव है। उन्होंने कहा कि खास तौर पर अगर आप इमरजेंसी में हो, जैसे हॉस्पिटल वगैरह, तो यह काफ़ी मददगार साबित हो सकता है। पीपीएफ एएस म्यूचुअल फंड के मार्केटिंग हेड जयंत पाई ने कहा, डिजिटल पेमेंट में आपको कहीं भी और कभी भी पेमेंट करने की सुविधा है। कई बार तो आपको पेमेंट करने के लिए वहाँ होना भी ज़रूरी नहीं है और ऑफिस आवर में पेमेंट का झंझट नहीं है। छूट कार्ड ट्रांजैक्शन पर सरकार ने हाल में दो हज़ार रुपये तक के पेमेंट को सर्विस टैक्स से फ्री कर दिया है। यह डिजिटल ट्रांजैक्शन को बढ़ावा देने के लिए किया गया है। इसके बाद तो जैसे छूट के लिए घोषणाओं की झड़ी लग गई। आपको अपनी बचत बढ़ाने के लिए फ़ायदे उठाने का यह सही समय है। कार्ड से पेट्रोल खरीदने पर जीरो पॉइंट पिचहत्तर फीसदी छूट, रेल टिकट, हाईवे पर टोल, बीमा खरीदने जैसे कई छूट की घोषणा की गई है। दिल्ली में अगर आप कार्ड या ई वॉलेट से पेमेंट कर पेट्रोल खरीदते हैं तो आपको यह तिरसठ पॉइंट सैंतालीस रुपये प्रति लीटर की जगह बासठ पॉइंट निन्यानवे रुपये मिलेगा। सरकार द्वारा जारी छूट स्कीम और ई वॉलेट कंपनियों के कैशबैक ऑफर, रिवॉर्ड पॉइंट्स और लॉयल्टी बेनिफिट को देखकर कहा जा सकता है कि आपकी बचत बढ़ सकती है। खर्च को ट्रैक करना। आउटलुक एशिया कैपिटल के सीईओ मनोज नागपाल ने कहा, अगर सभी लेन देन का हिसाब रखा जा रहा है तो आपके लिए खर्च पर काबू पाना आसान हो जाता है।
यह आपको इनकम टैक्स रिटर्न में भी मदद करेगा, क्योंकि आपके सभी खर्च आपके सामने रहेंगे और सबका हिसाब रहेगा। पाई ने कहा कि इसका एक फ़ायदा यह होगा कि आप बजट बनाना सीखेंगे और खर्च पर काबू पाने में मदद मिलेगी। बजट का अनुशासन। आप ई वॉलेट या कार्ड से ट्रांजैक्शन करते हैं तो यह स्टेटमेंट के रूप में आपके पास रहेगा। इससे आप अपने खर्च पर लगाम लगा सकते हैं। झावेरी ने कहा, बहुत से ऐप और टूल हैं जो आपके खर्च करने के पैटर्न का विश्लेषण करते हैं और कुछ सालों में बढ़िया एनालिसिस देकर आपकी मदद करते हैं। जब आप खर्च पर काबू पा लेंगे तो आपकी बचत बढ़ जाएगी। अगर पुराने कैश के बराबर नकदी सिस्टम में नहीं आए और लोगों की डिजिटल पेमेंट की आदत बनी रहे तो छुट्टे की वजह से होने वाली समस्या खत्म हो जाएगी। आप कॉफ़ी या चिप्स के लिए उतने ही पैसे खर्च करेंगे जितने का वह है। मतलब आठ रुपए के चिप्स के लिए दस रुपये चुकाने और दो रुपए की वापसी के बदले टॉफ़ी या टोकन का बहाना ख़त्म हो जाएगा। इस सिस्टम की वजह से बजटरी लीक्स और अनकाउंटेड स्पेंड जैसी चीज़ें ख़त्म हो जाएगी और महीने के आखिर में आपके बजट को चपत नहीं लगेगी। कम क्रेडिट कार्ड या मोबाइल वॉलेट के गुम होने पर इसे दूर से भी ब्लॉक करना मुश्किल नहीं है। नकदी मामले में यह नामुमकिन है। पाई ने कहा, डिजिटल ऑप्शन में हालाँकि लिमिटेड सिक्योरिटी है। यह सफ़र करने, खास तौर पर अगर आप फॉरेन ट्रिप पर जा रहे हो तो बहुत महत्वपूर्ण है। अगर भविष्य में कार्ड्स बायोमेट्रिक सिस्टम पर चलने लगे तो इससे फ्रॉड करना असंभव हो जाएगा। छोटी बचत, यह आपको भले ही बहुत फ़ायदेमंद न लगे, लेकिन सच है कि उधार लेना बंद हो जाएगा। दूसरी बात यह है कि दुकानदार से वापसी में आपको समय खर्च नहीं करना पड़ेगा और आप ठीक उतने ही पैसे चुका पाएँगे जितने का सामान या सेवा है। डिजिटल पेमेंट करें, डिस्काउंट पाएँ। सर्विस टैक्स दो हज़ार रुपये से कम के डिजिटल ट्रांजैक्शन पर पंद्रह प्रतिशत सर्विस टैक्स की बचत। ईंधन क्रेडिट डेबिट कार्ड्स व ई वॉलेट या मोबाइल वॉलेट की मदद पे पेमेंट पर ज़ीरो पॉइंट पिचहत्तर प्रतिशत की छूट। रेल टिकट्स मंथली और सीजन टिकट पर पहली जनवरी से ज़ीरो पॉइंट पाँच प्रतिशत की छूट। ऑनलाइन रेल टिकट लेने पर दस लाख रुपए का फ्री बीमा। रेल कैटरिंग रेल कैटरिंग ठहरने, रिटायरिंग रूम आदि के लिए डिजिटल पेमेंट करने पर पाँच प्रतिशत छूट। हाईवे टोल साल 2016 से 17 में आरएफआईडी या फास्टैग के जरिए नेशनल हाईवे पर पेमेंट करने से 10 प्रतिशत डिस्काउंट। इंश्योरेंस पोर्टल के जरिए साधारण बीमा खरीदने या प्रीमियम में पेमेंट पर 10 प्रतिशत डिस्काउंट। एलआईसी की पॉलिसी ऑनलाइन लेने पर 8 प्रतिशत डिस्काउंट। पीओएस सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक पीओएस टर्मिनल के लिए सिर्फ सौ रुपये तक रेंट चार्ज कर सकते हैं। रुपे किसान क्रेडिट कार्ड वाले लोगों को रुपे किसान कार्ड्स मिलेंगे।
डिजिटल ट्रांजैक्शन के नुकसान, आइडेंटिटी थेफ्ट का जोखिम। नागपाल ने कहा, डिजिटल ट्रांजैक्शन से सबसे बड़ा जोखिम आइडेंटिटी थेफ्ट का है। हम डिजिटल ट्रांजैक्शन के अभ्यस्त नहीं हैं, जबकि बहुत पढ़े लिखे और समझदार लोग भी फिशिंग ट्रैप में फंस जाते हैं। ऑनलाइन फ्रॉड के बढ़ते खतरे के दौर में अधिकतर लोगों के डिजिटल ट्रांजैक्शन प्लेटफॉर्म पर आने से हैकिंग के खतरे बढ़ेंगे। हाल में सरकार ने दो हज़ार रुपये तक के पेमेंट पर टू फैक्टर ऑथेंटिफिकेशन प्रोसेस को हटा दिया है। ट्रांजैक्शन के साइज से इतर सुरक्षा का एक्स्ट्रा लेयर बनाना ही होगा, जिससे आइडेंटिटी थेफ्ट जैसी घटना रोकी जा सके। इसके अलावा एक कमी शिकायत पर सुनवाई के विकल्प का नहीं होना है। मुंबई के फाइनेंशियल ट्रेनर पीवी सुब्रमण्यम ने कहा, देश में शिकायत पर सुनवाई की दशा बहुत। ऐसे में अगर किसी रिक्शा वाले का आधार या आईडी गुम हो जाए तो या चोरी हो जाए तो वह क्या करेगा। नागपाल ने कहा, थका देने वाली प्रक्रिया और कमजोर शिकायत सुनवाई व्यवस्था की वजह से लोगों के पास ऑनलाइन फ्रॉड से निपटने का कोई विकल्प नहीं है। इसके अलावा इस तरह के फ्रॉड से निपटने के लिए कोई कड़ा कानून भी नहीं है। इस साल अक्टूबर में ही इंडियन बैंकिंग सिस्टम को डेटा चोरी का शिकार होना पड़ा था। ऐसी घटनाएं वित्तीय भूकंप की तरह साबित हो सकती है। मोबाइल गुम होना, तकरीबन सारे फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन डिजिटल होने की वजह से मोबाइल का महत्व बहुत बढ़ जाएगा और इसके खोने का मतलब दोहरा नुकसान है। पेमेंट का कोई दूसरा विकल्प नहीं होने और कैश नहीं होने की वजह से समस्या और गहरा सकती है। अगर आप सफ़र कर रहे हैं छोटे गांव या शहर में जहां बैंकिंग सुविधा नहीं है तो दिक्कत और बढ़ सकती है। एक समस्या और है कि आपका फ़ोन हमेशा चार्ज रहे। अगर आपका फ़ोन बंद होता है, किसी ट्रांजैक्शन के बीच में ही डिस्चार्ज हो जाता है या किसी इमरजेंसी में स्विच ऑफ हो जाता है तो आप मजबूर महसूस करेंगे, मुश्किल होगी लोगों को। देश में साल 2016 तक चौंतीस पॉइंट आठ फीसदी लोगों के पास ही इंटरनेट था। साल 2015 में सिर्फ 26.3 फीसदी के पास स्मार्टफोन था। डिजिटल होने के पीछे प्रैक्टिकल दिक्कतें भी हैं। पाई ने कहा, लोगों को डिजिटल होने की तरफ मोड़ने में सबसे बड़ी समस्या मानसिक है। आप तीन पीढ़ियों को एक साथ डिजिटल बनाने जा रहे हैं। सुब्रमण्यम ने कहा, बुजुर्ग लोगों के लिए इसमें दिक्कतें ज़्यादा हैं। अगर उनके पास नकदी नहीं है और वे ये ऐप डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं तो वे असहाय महसूस करेंगे। उन्होंने कहा कि जिन लोगों को तकनीक की समझ नहीं है उनके लिए यह एक चुनौती की तरह होगा। ट्रांजैक्शन करने में उन्हें दूसरे लोगों की तुलना में अधिक समय चाहिए। ओवर स्पेंडिंग, कार्ड और मोबाइल वॉलेट से ट्रांजैक्शन करना सुविधाजनक तो है, लेकिन यह लोगों को अधिक खर्च करने की लत लगा देगा।
बिहेवियरल फाइनेंस थ्योरिस्ट के मुताबिक कैश खर्च करने में लोग हिचकिचाते हैं बजाय कार्ड से खर्च करने के। यह उन लोगों की मुसीबत बढ़ा देगा जो खर्च पर कार्ड की वजह से कंट्रोल नहीं कर पाते। पाई ने कहा कि यह एक बड़ा कारण है जब लोगों का खर्च बढ़ जाएगा और उनका बजट बेकार साबित। डिजिटल पेमेंट की तरफ शिफ्ट में एक बड़ी बाधा यह मानी जा रही है कि सिस्टम में दोबारा उतनी नकदी आ रही है जितनी पहले थी। अगर ऐसा होता है तो बहुत से लोग नकदी के इस्तेमाल को ही प्राथमिकता देंगे क्योंकि उन्हें अपनी आदत तोड़ने में मुश्किल आएगी। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।